Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए MICROSOFT का स्टॉक बहुत बार हमने इसके बारे में डिस्कस किया, लेकिन एक बात मैं आपसे कहूँगा कि stock market में स्टॉक को खरीदने का जो प्राइस होता है ना, वो आपके प्रॉफिटेबिलिटी पे चार चांद लगा देता है। मतलब अब आप कहोगे कैसे? एक तो कम से कम रिस्क और दूसरा सही प्राइस। वो सही प्राइस कौन सा है जहां पे कम से कम रिस्क हो। स्टॉक का जब ट्रेंड चेंज हो रहा होता है ना, तो आपको वो सिग्नल मिलते हैं। तो MICROSOFT के स्टॉक की बात करते हैं। तसल्ली से हम बहुत बार इस स्टॉक को आपके लिए लेके आए हैं, जरा समझने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहे। देखिए एफएल इंडिया लिमिटेड, मैंने जैसे कल इंडिया मार्ट की बात करी और हमारा दस हज़ार का टारगेट इंडिया मार्ट में ऑलमोस्ट पूरा हो चुका है। मैं ऑलमोस्ट क्या कहूँगा, नाइनटी नाइन हंड्रेड के आसपास वो जा चुका है, पूरा हो चुका है इंडिया मार्ट में। और उसको आज से नहीं, हम ट्वेंटी टू हंड्रेड के लेवल से पकड़ रहे हैं, ट्वेंटी टू हंड्रेड के लेवल से। कल का वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को जरूर देखें, उसमें सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। बट एफएल इंडिया के बारे में बात करते हैं। इस स्टॉक को मैं MICROSOFT का स्टॉक क्यों कहता हूं, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज की डेट में दस परसेंट उछाल आया, लेकिन अब आपके मन में क्वेश्चन होगा, क्या हम इस स्टॉक को पहले पकड़ सकते थे? बिल्कुल डेफिनेटली ये क्वेश्चन होना चाहिए कि क्या हम इस स्टॉक को पहले पकड़ सकते थे? अगर हाँ तो कैसे? क्योंकि जो चीज चली गई वो आपको बहुत सारी चीज सिखा के देती है। अब मैं आपको डिटेल में लेके चलता हूं सीधे इस स्टॉक के ऊपर। देखिए जी हाँ, ये देख रहे हो आप रैली इस वीक की, बहुत ही जबरदस्त रैली। इससे पहले जो रैली थी वो अक्टूबर नवंबर के टाइम पे, क्या जबरदस्त रैली। उससे पहले के करेक्शंस को देखिए अब आप, ये जून का करेक्शन, ये जुलाई का करेक्शन, जुलाई अगस्त का करेक्शन, फिर ये करे, ये करेक्शन और ये करेक्शन। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा, यार इन करेक्शन करेक्शन की बात आप कहते हो। देखिए जब इस टाइम पे मार्केट वापसी कर रही थी ना, तब मैं आपको यही कह रहा था कि भाई जल्दीबाजी वाली बात नहीं है। इस रैली को हमने छोड़ दिया था और मई के एंड पे देखिए इस करेक्शन, फिर इस करेक्शन को टाइम पे बिल्कुल एग्जैक्टली, क्योंकि यहाँ पे आपके पास जब मैं आपको कहता हूँ ना कि आपको बाइंग, बाइंग प्राइस ही आपके प्रॉफिटेबिलिटी पे चार चार्ज लगा सकता है, उसका यही मतलब है। जैसे ये करेक्शन आई, इसका रिजोल्यूशन रिस्क कितना है देखिए, और अभी की सिचुएशन को देखेंगे समझेंगे आपको कि वाह मजा आ गया। तो आपको क्या समझना है, सबसे पहले स्टॉक में ट्रेंड कैसा चल रहा है, और जैसे ही आपको पता लग जाए ट्रेंड तो बढ़िया चल रहा है, अब ये करेक्शन का रिजोल्यूशन, स्टॉप, स्टॉप लॉसेज यानी कि रिस्क मैनेजमेंट, ये पार्ट आप समझ गए होंगे। और एफएल इंडिया के स्टॉक को सबसे पहले मैं MICROSOFT का स्टॉक क्यों कहता हूं, क्योंकि जब इसका आईपीओ आया था उस टाइम पे इसने अपनी हिस्सेदारी दिखाई थी और MICROSOFT का नाम लेके पैसा लूटा था। लूटा नहीं कहूंगा मैं इसको, इन्वेस्टमेंट ली थी, समझ रहे हो।
अब आपको यार MICROSOFT का नाम लेके इन्वेस्टमेंट ली थी भाई, क्लियर कट यहाँ पे एफएल ने लिखा था उस टाइम पे। अगर आप देखोगे इसके रिपोर्ट्स को पढ़ोगे कि भाई एफएल जो है एक मोबाइल मार्केटिंग कंपनी है और यहाँ पे MICROSOFT की 6% की हिस्सेदारी है। देखिए ये देखिए, Microsoft has a 6.48% stake in Singapore based Affle holding. ये क्लियरली लिखा हुआ था, ये किसी और ने नहीं, ये कंपनी ने ही बताया गया था अपने उसमें। आपको क्या तो तभी ये स्टॉक लोगों के दिमाग में आया क्योंकि MICROSOFT से जुड़ा हुआ है। और मैं आपको इसके पुराने वीडियोस दिखाऊंगा ना, आप यहाँ पे शॉकिंग हो जाए, शॉक मंगवाऊंगा। ये देखिए जरा, ये है जून 9 का वीडियो, जब ये करेक्शन आई थी तो आपको तैयार किया गया था। मैं आपको कहूंगा कि इस वीडियो को जरूर देखें, जून 9 का वीडियो। पहली करेक्शन के बाद ये सेकंड करेक्शन थी और सेकंड करेक्शन आप इसको पुल बैक भी कह सकते हो। जून 9 का वीडियो, MICROSOFT का छोटा सा share, technology is future stock for future, share to buy for future मैं कहूंगा इस टाइम पे। अब इस पार्ट को देखोगे आपको कहोगे वाह क्या मजेदार। उसके बाद देखिए एक करेक्शन आ गई थी, ये जून की करेक्शन है। सेकंड करेक्शन, उससे इंपॉर्टेंट बात, 8 अगस्त का वीडियो देखिए। सेकंड करेक्शन रिजॉल्व होते टाइम आपको फिर वीडियो क्रिएट किया गया था। क्यों किया गया था? मैं कहूंगा कि तब तक प्राइस में जंप नहीं हुआ था, तब प्राइस कितना था 1842 का। आप देखिए, इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि पूरा का पूरा स्टॉक में कभी भी हो टिप देखिए, टिप अब देखिए स्टॉक भाग गया, अब आप कहोगे आप स्टॉक को अब लेके आ रहे हो। हमारा जो मेजर गोल है ना वो लर्निंग का है। मैं आपको खुद कहूंगा एज एन इंडिविजुअल आप लर्निंग के ऊपर फोकस करो, आपको कभी किसी की टिप की जरूरत पड़ेगी नहीं। अब देखिए हम भी बहुत सारी वीडियोस क्रिएट करते हैं, उसमें से कोई स्टॉक ऐसा नहीं कि जो आपके फेवरेट हो वो हम यहाँ पे ले पाए। दिन की 3-4 वीडियोस हम फिर भी लेके आते हैं, बट जरूरी नहीं कि वो स्टॉक यहाँ पे आ पाए लाइमलाइट में। कोशिश करते हैं मैक्सिमम चीजें जो अच्छा यहाँ पे करेक्शन रिजोल्यूशन हो रहा है आपके पास लेके आए, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट की टेक्निक आपको वहाँ पे बताएं, एंट्री के एरियाज आपको बताएं, एंट्री पॉइंट नहीं एंट्री के एरियाज, क्योंकि एंट्री में पॉइंट ही नहीं समझता। एंट्री स्टॉप लॉस ये जोन होते हैं कि यहाँ तक का सपोर्ट मिल सकता है, यहाँ पे रेजिस्टेंस मिल सकता है, अब बढ़िया मौका है। आप देखिए, अब आपको कि हाँ भाई ये अगस्त 8 का वीडियो देखें और मैं आपको कहूँगा कि ये जून 9 का वीडियो देखें, और अगर आपने नहीं देखा तो ये नवंबर 7 का भी वीडियो आप देखिए। अब आप कहोगे क्यों? देखिए जितनी करेक्शन आई हर बार आपको अपडेट किया गया था। कभी ऐसा हो जाता है कि करेक्शन रिजोल्यूशन अब, बट एक अच्छी बात यह है कि हमारे पास एक प्राइवेट ग्रुप है, हमारे पास जो लर्निंग में जो हमारे लेवल 1 लेवल 2 की हमारी जो सीरीज है वो आप लोगों ने अगर नहीं देखी है तो मैं कहूँगा उनको देखिए, ज्वाइन कीजिए। जस्ट 59 से स्टार्टिंग है लेवल 1 की, कोई लाखों रुपए की फीस नहीं रखी है, ताकि आप लोग सीखो ये इंपल्स करेक्शन इंपल्स अपने आप में stock market के पूरे टेक्निकल एनालिसिस की एबीसीडी है, इंपल्स करेक्शन इंपल्स, इसी को कि इंपल्स क्या है, करेक्शन क्या है, करेक्शन में एंटर कैसे करूं, स्टॉप लॉस कैसे लगाऊं, यही सब कुछ सारा बेसिक्स यही है, सारा बेसिक्स यही है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात।
अब एफएल इंडिया के शेयर में 10% की तेजी आई, लेकिन ये देख सकते हो आप, ये है कल का, देखिए कल का डेटा है ये, आ, कल नहीं मंडे का data. Affle India correction resolve हो रही है, both these shares are on radar. एक और है देखिए वीकली पर सिमिलर आरएसआई पर ज्वाइंट बन रहा है। ये जो आप इसको देखोगे ना, ये चार्ट को जरा देखिए कितना प्राइस है, 3800 का लेवल। और ये, ये देखिए, ये मेरा नहीं है, देखिए हमसे जुड़े हुए जो लर्निंग मेंबर्स है वो ये डाटा हमारे साथ शेयर करते रहते हैं देखिए। और ये है मंडे का, समझ रहे हो। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे डिटेल दिखाऊं, अगर आप देखिए एफएल इंडिया को big candle three small candle देखिए, उसके बाद FL getting ready, just wait for smaller cycles to be aligned, ये हमारा यहाँ पे जवाब है। अब आपको गए तो बहुत ही अच्छी बात है, मतलब चीजों को हम खुद ही पकड़ सकते हैं। सोचिए जरा, आप चीजों को खुद ही समझ सकते हो, खुद ही पकड़ सकते हो और खुद ही एग्जीक्यूट कर सकते हो। और हमारा तो गोल ही है कि एज एन इंडिविजुअल अगर आप चीजें खुद समझने लग जाओ, क्योंकि हर बार आपके पास मैं ये कहूंगा नहीं कि ये स्टॉक भागने वाला है, या आपको अगर खुद एनालिसिस, इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि जो भी, जो भी वीडियो आप देखते हो उस स्टॉक को पर्टिकुलर चार्ट पे अपने पास लगा के उसको समझे, उससे सीखे। और एफएल इंडिया के स्टॉक को जरा देखिए तसल्ली से, 10,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, प्राइस कहाँ जा चुका है आज भाई, upper circuit, debt free stock, mobile marketing की कंपनी। अब मैं आपको टेक्निकल एनालिसिस पे लेके जाता हूँ। देखिए ये वीकली चार्ट है। अब आप कहोगे यार क्या जबरदस्त तेजी इसने दिखाई। जब मैं आपको जून की बात कर रहा था ये वो जून का टाइम है, जब मैं आपको अगस्त की बात कर रहा था ये वो अगस्त का टाइम है। देखिए ये अगस्त 8-9, ये जून का टाइम है, और ये आपके पास रिसेंट जब मैंने नवंबर की बात करी थी। देखिए तीनों करेक्शन बिल्कुल सही टाइम पे आपको मिले। और इस बार का करेक्शन रिजोल्यूशन जो कि ऑलरेडी दो दिन पहले स्टार्ट हो गया। अब आप तक वीडियो लाने में थोड़ी सी देरी होगी, माफी चाहूंगा, क्योंकि लर्निंग मेंबर के लिए ऑलरेडी ये वीडियो आ चुका था और जो, आ, वीडियो नहीं मैं कहूंगा, लर्निंग मेंबर ऑलरेडी समझ चुके थे। और थोड़ा सा मैं कहूंगा, जैसे कल हमने इंडिया मार्ट की बात करी, वहां पे एफएल इंडिया मूवमेंट ले रहा था। अब बात करते हैं क्या ये रैली कितने ऊपर जाएगी। भाई रैली तो जस्ट स्टार्ट हुई है, अब ये और ऊपर जा सकती है। और जब भी मैं आपको कहता हूँ ना कि भाई जब भी आपको शेयर को खरीदना है हमेशा मूविंग एवरेज के पास खरीदें। ये देखिए क्या है, ये सब मूविंग एवरेज के पास है, अभी भी मूविंग एवरेज से ज़्यादा दूरी नहीं है। तो जिस टाइम फ्रेम पे मूविंग एवरेज, अभी वीकली चार्ट है ये मूविंग एवरेज के पास। अब मैं आपको लेके चलता हूँ डेली टाइम फ्रेम पे। अब आप कहोगे अगली अपॉर्चुनिटी कब बनने वाली है। देखिए अगली अपॉर्चुनिटी भी आपके पास आएगी, मौका बनेगा। इससे पहले जरा इन पॉइंट्स को देखिए, ये जून वाली सीरीज, ये अगस्त वाली सीरीज और ये बहुत ही ज़बरदस्त, इन सबसे ज़बरदस्त सीरीज ने मुझे ये वाली लगी। अब आपको कि क्यों, अगर आप इसको तसल्ली से देखोगे ना आपको बहुत मजा आएगा। क्यों? क्योंकि आप कहोगे भाई ये तो head and shoulder kind of position है, रिवर्स वाला। ये देखिए और स्टॉप लॉसेस देखिए, एंट्री का मौका और रैली। और फिर से अब यहाँ पे सिचुएशन, ये क्यों, ये क्यों आप कहोगे क्यों रडार में था, क्यों हमारे जो लर्निंग मेंबर है उन्होंने इसको पहले ही पकड़ लिया। जैसे हमने इंडिया मार्ट की भी बात करी थी, ये सिचुएशन देखिए, What is this? This is just a tight consolidation within this range. और उसके बाद आता है बड़ा धमाका। अब इसको अगर एंट्री करना है, देखिए हर स्टॉक हमें कुछ ना कुछ सिखाता है। अगर इस स्टॉक में मुझे एंट्री करना है और मैं देख रहा हूँ यहाँ पे भाई मेरा तो वीकली थीसिस है या मेरी डेली थीसिस है, ये चीज़ रिजॉल्व हो रही है, तो ये देखिए आवरली पे बुलिश क्रॉस, बुलिश क्रॉस के बाद करेक्शन, करेक्शन का रिजोल्यूशन। अगर आप कल एंट्री नहीं कर पाए तो आज कब एंट्री करेंगे, तो स्टार्टिंग से ही भाग रहा था, तो चलिए भाई आज एंट्री करनी है तो और छोटे टाइम फ्रेम पे आइए, ये पंद्रह मिनट, ये देखिए तेजी आएगी, करेक्शन आएगा, करेक्शन का रिजोल्यूशन होगा तो थर्टी नाइन हंड्रेड के आसपास का एंट्री पॉइंट, उसके बाद जबरदस्त रैली। देखिए आज अपर सर्किट मार दिया, अब कई दिन तक अपर सर्किट भी लग सकते हैं क्योंकि स्टॉक ही ऐसा है, छोटा स्टॉक है, स्टॉक ही ऐसा अपर सर्किट लग सकते हैं। लेकिन मेजर बात यहाँ पे स्टॉक कोई भी भाग जाए उससे आपने पैसे कमाए ना कमाए, लेकिन सीखना जरूर है। पैसे कमाना नहीं कमाना that is a secondary thing. मेरे, मेरे तो क्लियर कट ये इन्फॉर्मेशन रहती है आपके लिए कि पैसा कमाना सेकेंडरी थिंग है, लर्निंग आपकी प्रायरी, प्राइमरी है। तो आपने ये पूरा का पूरा Affle India के बारे में देखा, समझा, और मैं आपको यही कहूँगा इस स्टॉक में बहुत जान है, लेकिन खरीदारी जब भी करनी हो आपको स्टॉक, अ, मूविंग एवरेज के नियर अपने गो-, गोल को, अपने रिस्क मैनेजमेंट को प्रायोरिटी देके। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करें तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और पुराने तीनों वीडियोज को जरूर देखें, तीनों करेक्शंस की। And thank you, thank you for watching the video.